चीन के पीछे हटते ही मोदी सरकार ने की बड़ी कार्रवाई, लिया बड़ा फैसला। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारत और चीन के बीच डिसएंगेजमेंट की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, यानी चीनी सेना वापस अपने इलाके में लौट गई है, जिससे सीमा पर काफ़ी हद तक तनाव कम हो गया है। इस कम होते तनाव को देख मोदी सरकार ने चीन से जुड़े एफडीआई प्रस्तावों को हरी झंडी देना शुरू कर दिया है। एफडीआई यानी प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, जिसका मतलब कोई भी विदेशी कंपनी भारत की किसी भी कंपनी में सीधे पैसा लगा सकती है। गलवान घाटी हिंसा के बाद मोदी सरकार ने चीन से जुड़े एफडीआई को रोक दिया था, यानी कोई भी चीनी कंपनी बिना सरकार की परमिशन के भारत की किसी भी कंपनी में पैसा नहीं लगा सकती थी, लेकिन अब सरकार ने इसे मंजूरी दे दी है। पाकिस्तान के हिंदुओं ने pm modi से लगाई गुहार, की है बड़ी मांग। पाकिस्तान के हिंदू इन दिनों मोदी सरकार के कड़े वीजा नियमों से परेशान हैं, क्योंकि पाकिस्तान के हिंदुओं की अस्थियों पर भारत सरकार के कड़ा वीजा नियमों के कारण पहरा लगा हुआ है, यानी हिंदू मृतकों की अस्थियों को गंगा का पानी नसीब नहीं हो रहा है। इसलिए पाकिस्तान के हिंदुओं ने pm modi से वीजा नियमों में ढिलाई की गुहार लगाई है, ताकि उनके मृतकों की अस्थियों को गंगा का पानी नसीब हो सके।